हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल chatpati rasoee में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बथुए की दाल, बहुत ही चटपटी और आसान तरीके से रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं बथुए की दाल बनाना और जान लेते हैं कि इसमें सामान क्या क्या लगेगा। तो उससे पहले आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ Subscribe कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट करके मुझे बताइए कि कैसी लगी रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने दाल लिया है एक छोटी कटोरी, आप आवश्यकता अनुसार ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने चने दाल और अरहर की दाल ली है मिक्स की हुई, और इसे साफ से अच्छे से धो लिया है। आप कोई भी दाल ले सकते हैं और बना सकते हैं। और यहाँ पे मैंने बथुए लिया है, बथुआ को काट लिया है और साफ से अच्छे से धो लिया है, आवश्यकता अनुसार ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुकर लिया है, कुकर में हम दाल डाल देंगे। तो दाल को हमने डाल दिया है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे, आवश्यकता अनुसार हम पानी डालेंगे, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। पानी हमने डाल दिया है। तो अब हम इसमें हल्दी डाल देंगे, तो आधा चम्मच हल्दी, नमक स्वाद के अनुसार हम इसमें डाल देंगे, कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे बथुआ जो हमने कट करके रखा हुआ है। वैसे तो ये पानी छोड़ता है, फिर भी आप आवश्यकता अनुसार पानी डाल सकते हैं। और गांव के तरीके से हम बना रहे हैं तो बहुत टेस्टी बनता है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब हम ढक्कन लगा के इसे सीटी लगा लेते हैं। तो चार सीटी हम लगा, तो ये देखिए चार सीटी आ गई है, दाल हमारी बन के रेडी हो गई है। तो चलिए इसे उतार लेते हैं और इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। दाल जब तक ठंडा हो रही है तब तक हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो तड़के की तैयारी हमने, ये देखिए यहाँ पे हमने प्याज लिया है, दो तीन मीडियम साइज का प्याज है, इसे बारीक कट कर लिया है। हरी मिर्च तीखे के अनुसार यहाँ पे हम ले सकते, आप ले सकते हैं। लहसुन यहाँ पे कट कर लिया है छोटे टुकड़ों में। टमाटर, एक बड़ा टमाटर था उसे बारीक कट कर लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पे हमने लिया है कढ़ाई। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। तो एक चम्मच से, बड़े चम्मच से तेल डाल देंगे। रिफाइंड तेल है, आप कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बड़े चम्मच के साइज से तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने देते हैं। तो तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हींग। यहाँ पे थोड़े बड़े साइज के हींग हैं। जीरा डाल देंगे आधा चम्मच, और साथ में लहसुन की कलियां कटी हुई। आँच को हम मीडियम रखेंगे। और अब हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। जितना आपको तीखा पसंद है आप डाल सकते हैं। और अच्छे से हम इसे भून लेंगे।
सर्दियों में बथुआ बहुत मिलता है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए, कहीं पे भी मिल जाता है आसानी से। तड़का रेडी हो गया है, प्याज डाल देते हैं और प्याज को अच्छे से हम हल्का सुनहरा होने तक भूनेंगे। तो प्याज हमारा सुनहरा हो गया है, ये देखिए। तो अब हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला मिक्स कर लेते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे आप लाल मिर्च डाल सकते हैं, पिसी हुई लाल मिर्च कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। अगर ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने हरी मिर्च डाल दिया है भरपूर, तो लाल मिर्च की ज़रूरत ही नहीं है। तो अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर जो कटे हुए हैं, मिक्स कर लेते हैं और अच्छे से इसे भून लेंगे। तो ये देखिए अच्छे से हमने भून लिया है, टमाटर एकदम मिक्स हो गया है। तो ये तैयार हो गया है तड़का हमारा। अब दाल को देख लेते हैं। तो ढक्कन निकाल दिया है दाल कुकर में से। ये देखिए दाल हमारा कितने अच्छे से पक गया है। ये देखिए, आप चाहे तो इसी तरह सिंपल खा सकते हैं और नहीं तो इसे और चटपटा बना के ऐसे खा सकते हैं। तो चलिए हम पलट देते हैं। तो ये देखिए हमने पलट दिया है, कितना अच्छा लग रहा है दिखने में ही, इसका कलर कितना अच्छा आया है। अगर पानी कम है तो इसी समय आप पानी डाल सकते हैं। तो ये देखिए थोड़ा सा पकाएंगे, दो मिनट, ज़्यादा नहीं पकाना है। ये देखिए, तो जब तक ये पक रहा है तब तक हम इसका ऊपर वाला ऊपर से डालने के लिए तड़का तैयार कर लेते हैं। आप चाहे तो अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन और दिख, अच्छा दिखने के लिए हम थोड़ा सा और तड़का लगा लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कलछल लिया है, कलछल में तेल डाल देंगे एक छोटे चम्मच की साइज से, और थोड़ा सा इसमें पांच फोरन डाल देंगे और लाल मिर्च डाल देंगे। तो ये देखिए तड़का हमारा रेडी हो गया है, डाल देते हैं। गैस बंद कर देते हैं। दाल हमारी हो गई है। तो अब हम इसमें तड़का लगा लेते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारी बथुए की दाल बनके रेडी हो गई है। तो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, Share कीजिए, कमेंट करके मुझे बताइए कि कैसी लगी रेसिपी। तो फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए।